हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और राज सरकारों पर जुटे आरोब लगाकर जनता को ब्रहमित करने का दुश प्रयत्न किया जा रहा है वे रविवार को यहां पत्रकारों से रूबरू थे उन्होंने कॉंग्रेस को जुट का पुलिंदा करार दिया और कहा कि कॉंग्रेस हिट एंड रन की नीती पर चल रही है यानि कॉंग्रेस के नेता जुट बोलकर भाग जाते हैं राफेल डील से अपनी बात को बल देते हुए मेगवाल ने कहा कि राफेल गांदी राफेल डील को लेकर केवल जूट बोल रहे हैं राफेल विमानों की जो कीमत राफेल गांदी बताते हैं वे UPA सरकार के समय प्रारंब में चर्चा में थी लेकिन खुद UPA की सरकार के 50 साल म राफेल की कीमत कई गुना बढ़ गई है जिसका कॉंग्रेस कही जिक्र नहीं करती उन्होंने दावे से कहा कि मौजूदा भाजपा सरकार UPA सरकार की आखरी निर्धारित कीमत से 9% कम कीमत पर राफेल खरीतने जा रही है पहले से चल रही सरकार योजनाओं के नाम बदलने के सवाल पर केंद्रिय मंत्री ने कहा कि मोधी सरकार ने किसी सरकार योजना का नाम नहीं बदला बलकि पूरी योजना ही बदल दी है उन्होंने कॉंग्रेस के नेताओं को चनाव प्रचार के तरीके पर आपत्ती जताई कॉंग्रिस के कद्दावार नेता CP जोशी के जाती संबंधी बयान को लेकर केंद्रिय मंतरी ने कहा कि जोशी उमा भारती, साधवी रितंबरा और प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी की जाती पूच कर देश को जाती और धर्म के नाम पर बाटने की राजनीती कर रहे हैं एक सवाल के जवाब में मेगवाल ने कहा कि मुख्यमंत्री की लड़ाई भाजपा में नहीं है, कॉंग्रिस में है, हमारे यहाँ पार्टी के सभी कार्यकरता मिलकर मुख्यमंत्री तै करते हैं और हमने वसंद्रा राजे को मुख्यमंत्री के तौर पर चुना हुआ है, कि सन 1949 से ये प्रकरन नयाले में चल रहा है मंदिर का मुद्दा हर बार कॉंग्रेस उठाती है और हमको जवाब देना पड़ता है भाजपा और इसके कारिकरता चाहते हैं कि राम मंदिर का निर्मान होना चाहिए लेकिन कॉंग्रेस का नजर्या सपष्ट नहीं है ये कॉंग्रेस से पूछा जाना चाहिए कि वो राम मंदिर के पक्ष में है या खिलाफ है वैसे राजीव गांदी ने सबसे पहले राम मंदिर के ताले खुलवाए और पूजा अर्चना शुरू करवाई थी लेकिन अब कॉंग्रेस ही मंदिर निर्माण में अरंगा लगा रहा है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता कपिल सिब्बल ने तो सुप्रीम कोर्ट से निवेदन किया कि 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद राम मंदिर पर फैसला देना चाहिए जोदपुर से जागुट टिवी के रिपोर्ट